नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षाप्रवाह में। तो दोस्तों, आप सभी को पता चल गया होगा कि सीबीएसई का टर्म फर्स्ट का टेंथ क्लास का रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है, ठीक है। और अभी जो बच्चे ट्वेल्थ क्लास में हैं, जिन्होंने ट्वेल्थ क्लास फर्स्ट टर्म की एग्ज़ाम दी है, उनके दिमाग में अब ये आ रहा होगा कि हमारा ट्वेल्थ क्लास का रिज़ल्ट अब कब आएगा। तो बेटा जल्दी ही आप लोगों का भी रिज़ल्ट, ट्वेल्थ क्लास का रिज़ल्ट भी आ जाएगा। मे बी शायद कल आपका रिज़ल्ट आ सकता है। और इसके बाद आपके दिमाग में होगा कि हम अपना रिज़ल्ट कहाँ पर देखें और कैसे देखें। तो दोस्तों, अगर आपने शिक्षाप्रवाह को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप शिक्षाप्रवाह को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि इस तरह की जानकारी आपको मिलती रहे। और बेटा, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसको अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना ना भूलें। तो अब हम जानते हैं कि हम अपना ट्वेल्थ क्लास का रिज़ल्ट कहाँ देखें और कैसे देखें। तो दोस्तों, इस बार सीबीएसई ने हर बार जहाँ पर रिज़ल्ट अपलोड करता था वहाँ पर अपलोड नहीं किया है। उसने बिल्कुल नए तरीके से रिज़ल्ट डिक्लेयर किया है टेंथ क्लास का, और कुछ इसी तरह से वो रिज़ल्ट डिक्लेयर करेगा क्लास ट्वेल्थ का। इसके लिए बेटा सबसे पहले आपको क्या करना है, जब भी आपका टेंथ, जब भी आपका ट्वेल्थ क्लास का रिजल्ट डिक्लेयर होगा तो आपको शिक्षाप्रवाह पर इसकी जानकारी मिल जाएगी। और इसके बाद आपको कांटेक्ट करना है अपने स्कूल टीचर से, अपने क्लास टीचर से, अपने स्कूल में अपने कांटेक्ट करना है, क्लास टीचर से बात करनी है और अपने रिज़ल्ट के बारे में पूछना है। तो ये है सबसे सिंपल तरीका आपके रिज़ल्ट कैसे आपको मिल सकता है क्लास ट्वेल्थ का। इसके अलावा बेटा एक दूसरा तरीका है, वो ये है कि ये है सीबीएसई की ऑफिशियल वेबसाइट, जहां पर हर बार सीबीएसई अपना रिज़ल्ट डिक्लेयर करके अपलोड करता था। तो मे बी हो सकता है कि कुछ घंटों के बाद सीबीएसई इस वेबसाइट पर भी ट्वेल्थ क्लास का रिज़ल्ट अपलोड कर दे और साइट को अपडेट कर दे। तो सबसे पहला है टीचर्स से आप बात कीजिए, अपना रिज़ल्ट उनसे लीजिए और उसके बाद आप इस वेबसाइट को भी एक बार लगातार चेक करते रहें। तो बेटा अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और शिक्षाप्रवाह चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें।